हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मनपसंद खाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं अंकुरित मूंग दाल के चीले की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। आधा कटोरी मूंग दाल को मैंने छः से सात घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। उसके बाद कॉटन के या मलमल के कपड़े में मैंने इसे एक दिन के लिए बांध कर रख दिया और बीच बीच में कपड़े को मैंने तीन से चार घंटे के बीच में गीला करके रख दिया था ताकि ये अच्छी तरह से अंकुरित हो जाए। तो देखिए, एक दिन और एक रात में बढ़िया से अंकुरित हो गई है दाल। दाल को मैंने मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। फ्रेंड्स, अंकुरित करने से दाल की जो प्रोटीन विटामिन है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। तीन हरी मिर्च, चार से पाँच कली लहसुन की और एक चम्मच जीरा डालकर मैंने इसको पीस लिया है। एक कप पानी का इस्तेमाल किया है पीसते वक्त मैंने। देखिए, स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल देंगे, थोड़ा सा डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देंगे। गैस पर मैंने तवा रख दिया है। तवे पर मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और कपड़े से इसे अच्छी तरह से पोंछ देंगे। तवा चिकना होना चाहिए, नहीं तो नाश्ता जो है हमारा तवे पे चिपक जाएगा। एक चम्मच बैटर हम तवे पर फैला देंगे और इसे हल्का सा पकने देंगे। जब हल्का सा पक जाए तो साइड में हम चम्मच से तेल डाल देंगे और थोड़ा सा ऊपर तेल लगा देंगे। पलट देते हैं इसे और अच्छी तरह से सिकने देंगे। देखिए, इस चीले को मैंने साइड में कर दिया है। अब दूसरा चीला फैला लेते हैं। थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और एक चम्मच बैटर भरकर तवे पर डाल देंगे। देखिए, अगर बैटर बढ़िया बनता है तो अपने आप ही चीला फैल जाता है। इस चीले पर मैं थोड़ी सी प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, चुकंदर, जो भी सब्ज़ी आपके पास हो आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा और ज़्यादा हेल्दी चीला बनकर तैयार होएगा। थोड़ा सा ड्राई होने के बाद थोड़ा सा तेल लगा देंगे, ऊपर भी डाल देते तेल। देखिए, पैन में जगह है तो एक चीला और बना लेते हैं। चीले को फैला लेंगे। इसी तरह से प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, चुकंदर डाल देते हैं और चीले को हम अलट पलट करके अच्छा क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। देखिए, ये प्लेन वाला चीला हमारा बनकर तैयार है। इसी तरह से हम सारे चीले को बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी जो है बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। देखिए, हेल्दी से चीले बनकर हमारे तैयार हैं। आप इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। देखिए कितने सॉफ्ट और कितने हेल्दी रेसिपी हमारी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।